एप्पल के सीईओ Tim cook इन दिनों apple store की ओपनिंग के सिलसिले में भारत आए हुए हैं। ऐसे में टिम कुक ने इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। उन्होंने ट्विटर पर एक पोस्ट शेयर कर अपनी इस खास मीटिंग की तस्वीर भी शेयर की है और भारत दौरे के दौरान अपने शानदार स्वागत के लिए Pm Modi का धन्यवाद किया। दरअसल टिम कुक ने Pm Modi से मुलाकात के बाद उनके साथ एक फोटो शेयर करते हुए ट्वीट में लिखा, गर्मजोशी से स्वागत के लिए धन्यवाद पीएम नरेंद्र मोदी। हम भारत के भविष्य पर टेक्नोलॉजी के पॉजिटिव इम्पैक्ट के आपके विजन को शेयर करते हैं। शिक्षा और डेवलपर्स से लेकर मैन्युफैक्चरिंग और एनवायरनमेंट तक हम देश भर में विस्तार और निवेश करने के लिए कमिटेड हैं। वहीं पीएम नरेंद्र मोदी ने भी टिम कुक के साथ मुलाकात के बाद ट्विटर पर उनके पोस्ट को रीट्वीट करते हुए लिखा, आपसे मिलकर काफ़ी खुशी हुई। अलग अलग विषयों पर विचारों का आदान प्रदान करने और भारत में हो रहे टेक्नोलॉजी से जुड़े बदलावों पर जानकारी साझा करने में काफ़ी खुश हूँ। वहीं इसके साथ ही देश की आर्थिक राजधानी मुंबई के बाद apple store आज देश की राजधानी नई दिल्ली में भी खुल गया। दिल्ली के select city walk mall Saket में एप्पल के दूसरे स्टोर की ग्रैंड ओपनिंग हुई और एप्पल के सीईओ Tim cook ने इसकी ग्रैंड ओपनिंग की। टिम कुक ने इस दौरान हाथ जोड़कर लोगों का स्वागत किया और वहां मौजूद लोगों ने उनके साथ सेल्फीज भी क्लिक की। वहीं स्टोर को देखने के लिए लोगों की भारी भीड़ लग रही है। सुबह से ही लोग लाइन में लगे रहे और टिम कुक से मिलने और एप्पल रिटेल स्टोर में जाने का इंतजार कर रहे थे। बता दें कि साकेत में खुला apple store का साइज मुंबई के स्टोर से काफी कम है। ये स्टोर 8,417 स्क्वायर फीट में फैला हुआ है। हालांकि दोनों स्टोर का किराया लगभग बराबर है। दिल्ली के apple store का किराया 40 लाख हर महीने और मुंबई वाले स्टोर का किराया 42 लाख रुपए है। वहीं स्टोर में 70 कर्मचारी हैं, जिसमें से आधे से ज़्यादा संख्या में महिलाएं हैं। इसके अलावा यहाँ एक जीनियस बार भी है, जिसके तहत यूजर्स के आईफोन की सेटिंग से लेकर एप्पल आईडी रिकवरी या फिर दूसरी समस्याओं का भी समाधान किया जाएगा।
For watching the video. If you like it, please press the like button, share your views in the comment section, and please subscribe to India News TV for more such updates.